जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर सैन्यों, लाडलो लाडलियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल ARMY ACADEMY पर। आज का ये वीडियो स्पेशली मेरे लाडलियों के लिए, जितनी भी मेरे लाडलियाँ यानी लड़कियों के लिए जो ssc gd में अभी पेपर दे रही हैं, उनके दिल में एक ख्याल आता है कि कभी-कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि ssc gd की कट ऑफ कितनी जाएगी। तो मैं बताऊं लड़कियों की कट ऑफ कितनी जाएगी, इसके बारे में मैं आपको संपूर्ण जानकारी देता हूं एक ही वीडियो में। टोटल आपके सारे के सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे कि आपकी फिजिकल के लिए मेरिट कितनी जाएगी, ठीक है, उसके बाद में आपकी मेडिकल के लिए मेरिट कितनी जाएगी और उसके बाद में आपकी फाइनल मेरिट कितनी जाएगी, ठीक है। ये सारे डाउट आपके एक ही बार में क्लियर कर देता हूं जी। समझ में आई बात लाडली हूँ। एक चीज़ और, अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं, मैं आपको बता दूं, हमारी academy girls academy Kuchaman city Rajasthan में, कमांडो गर्ल्स अकेडमी। आप अगर आके यहाँ पर तैयारी करना चाहते हैं हमारी गर्ल्स अकेडमी में आ सकते हैं, कुचामन सिटी राजस्थान में। यहाँ पर सभी प्रकार की तैयारी हम कराते हैं, सभी एग्जामों की, फिजिकल की भी और रिटन एग्जाम की भी। इस नंबर पे कॉल करके आप बेटा पूरी जानकारी ले सकते हैं अकेडमी से संबंधित। दूसरा एक नंबर और है nine five two one zero six one one double zero. इन दोनों नंबर पे कॉल करके और कमांडो गर्ल्स अकेडमी में अगर आप आना चाहते हो तो आ सकते हो। ऑफलाइन हमारी यहाँ पर अकेडमी चलती है। दूसरा, आप जुड़ सकते हो हमारे से टेलीग्राम ग्रुप है COMMANDO ACADEMY के नाम से। अगर आपको कोई भी अपडेट चाहिए वहाँ पे मिल जाती है। और हमारा एप्लीकेशन है ऑनलाइन, अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं COMMANDO ACADEMY के नाम से हमारा ऑनलाइन एप्लीकेशन है, ठीक है। अब बात करते हैं लड़कियों की। जो सबसे पहले फिजिकल का आंकड़ा क्या रहेगा लड़कियों की मेरिट में, मेडिकल का क्या रहेगा और फाइनल मेरिट का क्या रहेगा, ये चीज़ें मैं आपको बताता हूँ। देखिए बेटा, पिछली बार जो पोस्ट ऑफ वैकेंसी थी लड़कियों की टोटल, उसके बारे में बात करेंगे, फिर उसके बाद में आगे की बात करते हैं। देखिए पिछली बार क्या हुआ था बेटा, जब वैकेंसी आई थी ssc gd की, तो डिक्लेरेशन हुई थी, उसके बाद में पाँच लाख चौपन हजार पदों पर कैंडिडेट पास हुए थे, जिसमें से लड़कियां थी लाडलो सतहत्तर हजार लाडलियों, सतहत्तर हजार तीन सौ उनसत्तर, सतहत्तर हजार तीन सौ उनसत्तर क्या थी, सतहत्तर हजार तीन सौ उनसत्तर लड़कियों को फिजिकल में, फिजिकल के लिए बुलाया गया। इसके लिए फिजिकल के लिए बुलाया गया सतहत्तर हजार तीन सौ उनसत्तर लड़कियों को। आपको पता है पिछली बार जो लड़कियों की वैकेंसी थी वो कितनी थी, अभी आपके सामने मैं क्लियर कर दूंगा, लेकिन पहले इस बात को समझिए कि सतहत्तर हजार तीन सौ उनसत्तर लड़कियों को फिजिकल के लिए बुलाया था। फिजिकल के बाद में, फिजिकल के बाद में मेडिकल के लिए देखिए, इनमें से जो मेडिकल के लिए बुलाया गया था, ये आंकड़ा मैं आपको पिछली बार का बता रहा हूँ, इसमें से टोटल में से एक सौ, एक लाख बावन हजार यानी मेल और फीमेल दोनों ने फिजिकल पास करके मेडिकल के लिए क्वालिफाई हुए, उसमें बीस हजार सात सौ पचास लड़कियां इनमें से, यानी ये फिजिकल के लिए बुलाई, इनमें से मेडिकल के लिए जो क्वालिफाई हुई, हुई वो थी बीस हजार सात सौ पचास। यानी इसमें से कुछ तो फिजिकल में जैसे बाहर हो गई, कुछ डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन की वजह से बाहर हो गई, और कुछ को फिर फाइनल लिस्ट आई मेडिकल के लिए। तो मेडिकल के लिए कितनी लड़कियों को बुलाया लाड लो, बीस हजार सात सौ पचास लड़कियों को बुलाया। कितने को बुलाया, बीस हजार सात सौ पचास।
अब इनमें से मेडिकल पास कितनी हुई? पंद्रह हजार, यानी बीस हजार में से पंद्रह हजार आठ सौ अट्ठानवे लड़कियां मेडिकल में पास हुई। देखिए बेटा, जो ज़्यादा आंकड़ा छटता है वो मैं आपको बता दूं लाडलियों कि फिजिकल के समय आपकी जो आएगी सीटें उसकी लगभग दस गुना, यानी लड़कियों की जो वैकेंसी थी नौ हज़ार दो सौ इकसठ पोस्ट के आसपास वैकेंसी थी पिछले वाले बार। ये देखिए फीमेल की वैकेंसी कितनी थी टोटल नौ हज़ार दो सौ अड़तीस, नौ हज़ार दो सौ अड़तीस वैकेंसी थी। कितनी? नौ हज़ार दो सौ अड़तीस वैकेंसी। तो फिजिकल के लिए कितना को बुलाया? लगभग दस गुना लड़कियों को। कितना? लगभग दस गुना लड़कियों को फिजिकल के लिए बुलाया गया। उनमें से मेडिकल के लिए जो बुलाया गया वो लगभग वैसे तीन गुना के आसपास बुलाते हैं, लेकिन लड़कियों में दो गुना से थोड़ा सा ऊपर बुलाया था। और लास्ट वैकेंसी तक डेढ़ गुना के आसपास ही लड़कियां पहुंच पाई थी। तो मैं बताऊं लड़कियों की मेरिट में फिजिक मेडिकल के बाद के जो आंकड़े हैं वो बहुत ही कम बढ़ते हैं बेटा, ध्यान रखना। अब फिजिकल से लेके और मेडिकल तक, फिजिकल से लेके और मेडिकल तक, यानी जो फिजिकल का आंकड़ा आएगा ना और जो मेडिकल पास का आंकड़ा आया उसमें काफ़ी डिफरेंस रहता है। यानी अभी जो आप मेरिट सुन रहे हो आपके स्टेट से जो भी फिजिकल की, वो कम से कम आपकी जो मेन मेरिट रहेगी ना उससे कम से कम ये मान के चलिए कि दस नंबर कम रहेगी। जो पहली कट ऑफ जाएगी वो लगभग दस नंबर के आसपास कम रहेगी। उसके बाद में जब मेडिकल के लिए मेरिट आएगी उसमें और फाइनल मेरिट में लड़कियों में बहुत ही कम नंबर बढ़ते हैं भाई। क्यों बढ़ते हैं आप खुद देख लीजिए। नौ हज़ार दो सौ अड़तीस पोस्ट की वैकेंसी थी और मेडिकल पास करके कितनी लड़कियां पूछी बेटा? पंद्रह हजार आठ सौ अट्ठानवे, यानी लगभग डेढ़ लड़की एक पोस्ट पर। समझ में आई बात? अब ऐसे नहीं कि आधी लड़की काट के एक पोस्ट पे, आधी लड़की काट के नहीं बेटा, लगभग कहने मतलब औसतन कि एक पोस्ट की लड़ाई में लड़कों में हुई थी, दो में से एक को चुना गया फाइनल मेरिट में, और लड़कियों में ऐसा हुआ था कि लगभग एक पॉइंट सिक्स में से एक, ये मेरिट का आंकड़ा रहा, तो इसलिए ना नंबर ज्यादा नहीं बढ़े थे। अब देखिए एक चीज और यहाँ समझिए आप कि लड़कियों की जो वैकेंसी थी पिछली बार नौ हजार दो सौ अड़तीस, इसमें से टोटल फिलअप कितनी हुई थी? आठ हजार एक सौ तीन वैकेंसी फिलअप हुई थी, आठ हजार एक सौ तीन वैकेंसी। बाकी जो वैकेंसी है वो खाली रह गई, लगभग ग्यारह सौ कुछ पोस्ट की जो वैकेंसी थी वो खाली रह गई थी। इस बार भी खाली रहेगी, ऐसी बात नहीं है। लेकिन अब बात करें कि कट ऑफ कितनी जाएगी उसकी, तो कट ऑफ कितनी जाएगी मैं बता दूं आपको कि सबसे पहले आपकी जो फिजिकल की आएगी लाडलो, जितनी भी इस बार जो वैकेंसी है पोस्ट ऑफ वैकेंसी, उसमें से लड़कियों की अब वैकेंसी जितनी है उसकी मान के चलिए कि दस गुना लड़कियां फिजिकल के लिए बुलाएंगे। कितनी? दस गुना। उसमें से लाडलो तीन गुना, लगभग तीन गुना मेडिकल के लिए।
देखो दस गुना फ़िज़िकल के लिए और तीन गुना मेडिकल के लिए बुलाएँगे, हंड्रेड परसेंट के लिए डाटा है, ठीक है। तीन गुना में से जो मेडिकल पास करेंगे वो लगभग एक पॉइंट पाँच गुना, यानी पोस्ट ऑफ़ वैकेंसी के, या इस बार छोटी वैकेंसी इसलिए ये मान के चलिए कि दो गुना यानी दो में से एक लड़कियों को चुना जाएगा। लास्ट में पोस्ट ऑफ़ वैकेंसी जितनी लड़कियों की है उसमें से कितनी लड़कियाँ, दो गुना यानी बारह हज़ार के आसपास का जो आंकड़ा रहेगा, अंतिम आंकड़ा, तब तक लड़कियाँ रहेगी और उसमें से मेरिट बनेगी। अब यहाँ पे बहुत सारे बच्चों की टेंशन भी रहता है कि सर मेरिट कितनी बढ़ जाएगी। तो मैं एक चीज़ बताता हूँ लाडलियों कि ssc gd में पिछली बार आप सभी को पता है कि माइनस मार्किंग नहीं थी, इस बार एक बटा चार की माइनस मार्किंग। तो मैं बेटा बता देता हूँ कि पिछली जो भी आपकी फाइनल मेरिट गई, पहली बात तो एक, हाँ पेपर में जो आपके नंबर आ रहे हैं ना ये फाइनल स्कोर नहीं, ध्यान रखना, पेपर में जो नंबर आ रहे हैं ना ये फाइनल स्कोर नहीं है। फाइनल स्कोर कौन सा होगा कि आपका पेपर हो जाने के बाद में आपके आंसर की आएगी, उसके बाद में आपके नंबर आएँगे, तो उसमें नॉर्मलाइजेशन से आपके कितने नंबर बढ़े हैं वो स्पष्ट होगा। तो जो नॉर्मलाइजेशन से नंबर बढ़े ना उसके बाद में जो आपके नंबर शो होंगे वो आपके मुख्य नंबर होंगे, जिसके आधार पर मेरिट बनती है। ssc gd की मेरिट कई टुकड़ों में बनती है, लेकिन जो मेन मेरिट है वो तो मतलब वो आपके मुख्य नंबर आपको मानने पड़ेंगे। जो अभी पेपर में आप देखे आ रहे हो उससे नंबर हो सकता है कि प्लस ही हो, ज़्यादातर प्लस होते हैं, लेकिन सभी के प्लस हो ऐसा नहीं है। कईयों के प्लस होगा, जिनका पेपर हार्ड होगा उनके लिए प्लस होंगे, बाकी सभी का नहीं। तो नॉर्मलाइजेशन के बाद में जो आंकड़ा आएगा उसमें, यानी इसमें एक बटा चार की माइनस मार्किंग भी पिछली बार ये नहीं थी। जो लड़कियों की पोस्ट ऑफ वैकेंसी पिछली बार और इस बार की वैकेंसी में ज़्यादा फर्क नहीं है। पिछली बार नौ हज़ार दो सौ कुछ थी और इस बार की जो वैकेंसी है उसमें और उसमें ज़्यादा फर्क नहीं है। इसलिए मैं बता दूं लड़कियों की जो मेरिट रहेगी वो पिछली बार से मुख्य मेरिट कम रहेगी, मुख्य मेरिट कम रहेगी, आंकड़ा ज़्यादा नहीं जाएगा, नीचे रहेगा, क्योंकि एक बटा की जो चार, एक बटा चार की जो माइनस मार्किंग है उसका इफेक्ट बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा लड़कियों की मेरिट में। तो बेटा अगर आपके नंबर कम भी आ रहे हैं तो कोई बात नहीं, आपको घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि पहली बात तो कि ये नंबर मुख्य नहीं है, नॉर्मलाइजेशन के बाद में बढ़ेंगे। दूसरी बात कि पिछली मेरिट से मेरिट लो रहेंगी, ऊपर नहीं जाएगी, ऊपर जाने का कोई चांसेस नहीं है, लड़कियों की मेरिट लो रहेगी। पोस्ट ऑफ वैकेंसी पिछली बार भी खाली रही थी, इस बार भी खाली रहेगी बेटा। अब आप चाहते हो कि स्टेट वाइज में मेरिट बनाऊं लड़कियों की, तो आप कमेंट करिएगा, स्टेट वाइज भी बना देंगे, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको काफ़ी कुछ समझ में आया होगा। जो चीज़ें नहीं समझ में आई वो कमेंट कर लीजिए। जय हिंद, जय भारत।